नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम 5000 जीके के प्रश्नों की जो हमारी सीरीज चल रही है उसमें से 50 प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। इसकी जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi पर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करिए और कोशिश करिए कि तुरंत एक बार उस पीडीएफ से रिवीजन आप जरूर कर लें। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि फरवरी महीने में Unacademy के ऊपर बहुत ही शानदार ऑफर चल रहे हैं। तो अगर आप Unacademy का कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो सिंपली आप मुझसे मेरे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी Unacademy के ऊपर 27 फरवरी को एक बहुत ही बड़ा टेस्ट होने वाला है, तो अगर आप Unacademy की तरफ से बहुत सारे इनाम जीतना चाहते हैं तो इस टेस्ट में आप लोग हिस्सा जरूर लीजिए। इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके आप यूज करिएगा कोड KV10 और इस पार्टिकुलर फ्री टेस्ट में आप लोग एनरोल कर सकते हैं। बाकी ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपको कोई भी डाउट होता है, आपका किसी भी प्रकार का सवाल है तो आप इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप Unacademy का कोई कोर्स लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। Unacademy के ऊपर मेरी फ्री क्लास भी होती है, तो अगर आप जीके और करंट अफेयर का लाइव टेस्ट देना चाहते हैं तो आप इन क्लासेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि एक पक्षी जो कि शांति का प्रतीक है, तो ध्यान रखिएगा जो हमारा कबूतर होता है यानी कि जिसे हम लोग डव कहते हैं, ये आपके शांति का प्रतीक होता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं ये हमारा कबूतर है जो कि शांति का प्रतीक माना जाता है। अगला प्रश्न है कि आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक जिसे हम लोग पिएट्रा ड्यूरा के नाम से जानते हैं, यह आपको निम्नलिखित में से किस इमारत में देखने को मिलेगी? तो पिएट्रा ड्यूरा तकनीक की बात करते हैं, ये आपको मिलेगी हमारे ताजमहल में। किसमें? ताजमहल में देखने को मिलेगी। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं पिएट्रा ड्यूरा एक प्रकार की हमारी तकनीक होती है जिसमें हम लोग स्टोन के ऊपर ड्राइंग वगैरह करते हैं और इस पर इस प्रकार से आपको नक्काशी देखने को मिलेगी। इसी को कहा जाता है पिएट्रा ड्यूरा। तो ये आपको ताजमहल में देखने को मिलेगी, यानी कि ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि तमिलनाडु की प्रख्यात शास्त्रीय नृत्य शैली कौन सी है? तो तमिलनाडु की बात हो रही है, आपको बहुत ही अच्छे से पता होगा कि जो भरतनाट्यम है जो कि हमारा सबसे प्राचीन शास्त्रीय नृत्य भी माना जाता है, वह आपके तमिलनाडु से रिलेटेड है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। कथक की अगर हम लोग बात करते हैं तो कथक आपके उत्तर प्रदेश का है, कुचिपुड़ी हमारे आंध्र प्रदेश का है और मोहिनी अट्टम आपके है केरल का। तो ये सारे पॉइंट ध्यान रखेंगे, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश इंग्लिश चैनल तैर कर पार करने वाली पहली भारतीय महिला हैं। तो क्या नाम है इनका?
इनका नाम है आरती साहा। क्या नाम है? आरती साहा नाम है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो आपको ध्यान रखना है कि जो हमारा इंग्लिश चैनल है वो आपको ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में देखने को मिलेगा। हमारे देश के पहले भारतीय जिन्होंने इस चैनल को प्राप्त पार किया था उनका नाम मिहिर सेन है और पहली महिला का नाम आरती साहा है, जिन्होंने ये कारनामा किया था उन्नीस सौ उनसठ में। तो ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है। तो ये प्रश्न आपके SSC में पूछा गया था। और अगर हम लोग प्राइमरी सेक्टर की बात करते हैं तो उसमें हमारा कृषि आ जाता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप लोग देख सकते हैं प्राइमरी सेक्टर में हमारा खेती हो गया, उसके बाद में पशुपालन हो गया, मछली मारना हो गया, फॉरेस्ट्री हो गई, तो ये सारे आपके आते हैं प्राइमरी सेक्टर में। जो भी आपके देश में चीज़ों का उत्पादन होता है वो सेकेंडरी में आता है, और जो भी हमारा सेवा क्षेत्र है वो आपका आता है टर्शियरी सेक्टर में। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश भारत का एक प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्र है। तो ये आपके NTPC CBT 1 में पूछा गया प्रश्न है। और ये जो हमारा लौह अयस्क क्षेत्र है इसका नाम है उड़ीसा झारखंड क्षेत्र। क्या नाम है? उड़ीसा झारखंड क्षेत्र नाम है, यानी कि यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो मैप में आप लोग देख सकते हैं ये जो आपका बरामजादा समूह वाला रीजन है ये झारखंड और उड़ीसा दोनों में आता है और ये हमारे देश का सबसे प्रमुख लौह अयस्क वाला क्षेत्र है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बैस्टिल जेल पर जनता के हमले से कौन सी घटना को जन्म दिया था? तो ये जो घटना है उसने जन्म दिया था फ्रांस की क्रांति को। किसको? फ्रांस में जो क्रांति हुई थी उसमें बैस्टिल जेल के ऊपर हमला किया गया था जो कि पेरिस में था। ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अच्छा, ये घटना हुई कब थी? तो 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को ये घटना हुई थी। आप देख सकते हैं कि ये बैस्टिल जेल है जिसको यहाँ के लोगों ने पूरी तरीके से नष्ट कर दिया था 14 जुलाई के दिन, और यहीं से फ्रांस की क्रांति शुरू होती है। तो ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश को लाइट ऑफ एशिया के रूप में जाना जाता है। तो लाइट ऑफ एशिया की बात करते हैं तो हमारे जो भगवान बुद्ध रहे हैं इनको लाइट ऑफ एशिया के रूप में जाना जाता है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे आप लोग कि जो हमारे भगवान बुद्ध थे उनके ऊपर एक किताब लिखी थी सर एडविन अर्नोल्ड ने। क्या नाम था इसका? इसका नाम ही था द लाइट ऑफ एशिया. तो ध्यान आपको ये रखना है कि भगवान बुद्ध को एशिया की ज्योति कहा जाता है। डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत देश का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो देखिए, अगर हम लोग एरिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो सबसे छोटा राज्य होता है गोवा। अगर हम जनसंख्या के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो सबसे छोटा राज्य हो जाएगा सिक्किम। तो ध्यान रखेंगे एरिया के पॉइंट ऑफ व्यू से गोवा सबसे छोटा है और जनसंख्या के पॉइंट ऑफ व्यू से सिक्किम हमारे देश का सबसे छोटा राज्य है। अगला प्रश्न है कि ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में आप लोग गलती कर सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली महिला कौन है तो उनका नाम हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी, जिन्होंने वर्ष 2000 के ओलंपिक में जीता था ब्रॉन्ज मेडल। लेकिन अगर पहली महिला की बात की जाए जिसने रजत रजत पदक जीता था तो इनका नाम है पीवी सिंधु। तो ध्यान रखेंगे 2016 का जो रियो डी जेनेरियो में ओलंपिक हुआ था उसमें पीवी सिंधु ने रजत पदक जीता था, तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जिन जेकस एक प्रसिद्ध कौन थे? तो जिन जेकस की बात करते हैं, ये हमारे एक प्रसिद्ध विचारक थे, यानी कि एक चिंतक थे। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं जीन जैकस रूसो इनका नाम था, ये आपके स्विट्जरलैंड देश से थे और ये हमारे एक फिलोसफर थे, तो ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सोवियत संघ क्यों टूटा था? इसी सोवियत संघ के टूटने के कारण आज यूक्रेन और रसिया के बीच में लड़ाई हो रही है। तो ध्यान रखिएगा सोवियत संघ आपका टूटा था उन्नीस सौ बानवे में। कब टूटा था? उन्नीस सौ बानवे में। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं ये रसिया है और इसके अलावा अन्य चौदह देश बने थे जिसमें से आपका कजाकिस्तान है, यहाँ पर छोटे-छोटे कई और देश हैं और ये है यूक्रेन देश। तो ध्यान रखिएगा जो यूक्रेन और रसिया का विवाद हो रहा है वह आपके कहीं ना कहीं इससे भी जुड़ा हुआ है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित हुआ था? तो ये जो हमारा अधिनियम है इसको पारित किया गया था 2005 में। ध्यान रखेंगे कि ये पारित हुआ था 2005 में, लेकिन इसको लागू किया गया था 2006 से आंध्र प्रदेश से, और पूरे भारत में ये लागू हुआ था 2008 में। तो तीनों पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो, ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मिग 21 का उड़ान भरने वाली पहली भारतीय वायुसेना वाली महिला, मतलब भारतीय वायुसेना की महिला कौन है? तो इनका नाम है अवनी चतुर्वेदी। क्या नाम है? अवनी चतुर्वेदी इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रथम विश्व युद्ध में अपने प्राणों का बलिदान करने वाले भारतीय सैनिकों की याद में बनाए गए अखिल भारतीय युद्ध स्मारक का नाम क्या है? तो अगर हम लोग इस युद्ध स्मारक की बात करते हैं तो इसे हम लोग इंडिया गेट के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? इंडिया गेट के नाम से। ऑप्शन बी होगा यहाँ पर करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा एडविन लुटियंस के द्वारा इसको डिजाइन किया गया था। आधारशिला इसकी 10 फरवरी 1921 को रखी गई थी और 12 फरवरी 1931 में यह तैयार हो गया था। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस वर्ष लोकतांत्रिक संविधान अपनाया था? अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है। देखिए अमेरिका के द्वारा जो आज़ादी की घोषणा है वह 4 जुलाई 1776 को की गई थी, इनका जो संविधान है इसको इन्होंने सत्रह सौ सत्तासी में अपना लिया था, लेकिन इसको लागू किया गया था सत्रह सौ नवासी में। जैसे आपको पता होगा कि हमने भी संविधान अपनाया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन लागू किया था 26 जनवरी 1950 को। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन इसके लिए बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चार मीनार कहाँ पर है? तो बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। चार मीनार की बात करते हैं तो ये हमको हैदराबाद में मिलेगा। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। तो इसका जो निर्माण है वो पंद्रह सौ इक्यानवे में हो चुका है, ये आपको ध्यान रखना है। इस्लामिक आर्किटेक्चर के ऊपर ये आधारित है और इसके फाउंडर हैं मोहम्मद कुली कुतुब शाह। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, वह कौन से गेंदबाज हैं जिन्होंने 2006 में पाकिस्तान के विरुद्ध मैच के पहले ही ओवर में हैट्रिक ली थी और इस प्रकार वह ऐसा करने वाले पहले और आज तक के एकमात्र गेंदबाज हैं? तो इनका नाम है इरफान पठान। अगर आपको याद होगा तो पाकिस्तान से हमारा एक टेस्ट मैच हो रहा था और इस टेस्ट मैच के दौरान पहले ही ओवर में इरफान पठान ने तीन पाकिस्तानी बल्लेबाजों को शून्य के स्कोर पर कर दिया था आउट। तो इस प्रकार से कारनामा करने वाले इरफान पठान भारत और दुनिया के एकमात्र गेंदबाज हैं, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि किस पाकिस्तानी जनरल ने वर्ष 1999 में अपने देश में सैन्य शासन लागू किया था? तो अगर हम लोग यहाँ पर उस जनरल की बात करते हैं तो नाम है इनका परवेज मुशर्रफ। ध्यान रखिएगा, सैन्य शासन इन्होंने लगा दिया था पाकिस्तान में, तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किसी विशेष कानून को रोकने के लिए किसी व्यक्ति, पार्टी या देश के पास में जो अधिकार है उसे क्या कहा जाता है? तो इसके बारे में आपने सुना होगा दो जगह पर। एक तो जब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात आती है तो पांच देशों के पास में वीटो पावर है, और जब बात आती है हमारे भारत के राष्ट्रपति की तो उनके पास में भी होता है वीटो पावर। वीटो का सिंपल सा मतलब होता है रोक, तो रोक देने की जो प्रक्रिया होती है इसी को वीटो कहा जाता है। डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन भारतीय शास्त्रीय संगीत के प्रख्यात गायिका हैं? तो इनका नाम है सुभा मुदगल। क्या नाम है? सुभा मुदगल इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की बात करते हैं, इसकी स्थापना की गई थी पंडित मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा। और इससे पहले के क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि जो ये हमारी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है इसकी स्थापना 4 फरवरी 1916 को हुई थी और इसी में गांधी जी ने अपना पहला भाषण भी दिया था। तो सी होगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि खरीफ फसलों को डैश डैश मौसम की शुरुआत के साथ बोई जाने वाली फसलों के रूप में वर्णित किया जा सकता है। तो खरीफ की फसलों की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये बोया जाता है आपके वर्षा ऋतु में। कब? वर्षा ऋतु में। खरीफ की फसलों में जैसे हमारा धान का खेत हो गया तो ये हम लोग वर्षा ऋतु में बुआई करते हैं। उसी प्रकार से रबी की बात करते हैं तो इसकी हम शीत ऋतु में बुआई करते हैं। और जो आपके जायद की फसल होती है जिसमें मुख्य रूप से सब्जियां आती हैं उसको हम लोग मार्च अप्रैल में बुआई करते हैं। तो बी होगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो हमारी लठमार होली होती है ये आपके कहाँ पर मनाई जाती है? तो लठमार होली की बात करते हैं तो एक तो ये आपके बनारस में मनाई जाती है, दूसरी मनाई जाती है मथुरा के नंदगांव में। तो सिंपल सा प्रश्न है, ध्यान रखेंगे इसके बारे में, एनटीपीसी में पूछा गया प्रश्न है, तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हवा महल कौन से शहर में स्थित है? तो जब हम लोग हवा महल की बात करते हैं तो ये आपको मिलेगा जयपुर में। कहाँ पर है? जयपुर में आपको हवा महल देखने को मिलेगा। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं जो हमारे सवाई प्रताप सिंह थे राजा जयपुर के, उनके द्वारा 1799 में इसका निर्माण करवाया गया था। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन फ्रांसीसी आदर्शों से प्रेरित था? तो इनका नाम है टीपू सुल्तान। ध्यान रखिएगा जो टीपू सुल्तान थे वो फ्रांसीसी आदर्शों से काफ़ी ज़्यादा प्रेरित थे। फ्रांस का एक क्लब था जिसका नाम था जैकोबियन क्लब। जैकोबियन क्लब के मेंबर भी रहे थे टीपू सुल्तान। और जो चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था उसके बाद में 1799 में इनकी डेथ भी हुई थी। तो ध्यान रखेंगे आप लोग, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय उपखंड में जन्म लेने वाला कौन सा भक्ति संगीत सूफी भक्ति संगीत का एक रूप है? तो इसे हम लोग कहते हैं कव्वाली। क्या कहते हैं? कव्वाली से हम लोग कहते हैं। तो ये हमारे भारतीय उपखंड में जन्म लिया था। ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी सिंधु नदी की उपनदी नहीं है? तो सिंधु नदी की हम लोग बात कर रहे हैं तो इसकी उपनदी गंगा नहीं है। आप सभी को पता होगा कि जो हमारा सिंधु रिवर सिस्टम है इसमें आपको रावी, चिनाब, झीलम, ब्यास, सतलुज ये सारी नदियां देखने को मिलेंगी, लेकिन गंगा हमारी एक अलग नदी है। तो ऑप्शन बी होगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं ये हमारी सिंधु नदी है जो कि आपके सिंगी खंबाब कैलाश मानसरोवर से निकलती है। ये सारी नदियाँ हमारे भारत से इसकी सहायक नदियाँ हैं। बाकी आपको ये दाहिनी तरफ से सहायक नदियाँ देखने को मिलेंगी। अगला प्रश्न है कि किस प्रसिद्ध लेखिका ने माधवी पुरी उपनाम का इस्तेमाल किया है? तो माधवी पुरी की बात करते हैं, इसका इस्तेमाल किया है कमला दास ने। किसने? कमला दास ने इसका इस्तेमाल किया है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं कमला दास जो कि हमारी एक पोएट रही हैं, इन्हीं के द्वारा माधवी पुरी उपनाम, अ, इन्हीं ने कमला नाम का यूज किया था, तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि शंख और दक्षिण कोयल नदी के मिलने से किस नदी का उद्गम होता है? तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे, यहाँ पर उद्गम होता है ब्राह्मणी नदी का। किसका? ब्राह्मणी नदी का उद्गम होता है। ये नदियाँ आपको उड़ीसा में देखने को मिलेंगी, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अब यहाँ से जो सारे प्रश्न हम लोग डिस्कस करेंगे, यानी कि ये लास्ट के जो 20 प्रश्न हैं, ये सारे आपके NTPC CBT 2 में पूछे जा चुके हैं, तो थोड़ा इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा। पहला प्रश्न है कि एक समान सीधी सड़क पर एक निरंतर त्वरण पर चलने वाली कार के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है? देखिए, जब हमारी कार एक समान त्वरण से चल रही है, यानी कि इसके ऊपर एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन काम कर रहा है, और जब ये हमारा एक्सेलरेशन पॉजिटिव होगा, इसका मतलब है कि जो हमारे कार का वेग है वो लगातार बढ़ेगा। अगर आपका एक्सेलरेशन यहाँ पर शून्य होता तो उस स्थिति में कार हमारी कांस्टेंट स्पीड से चल रही होती, लेकिन एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, यानी कि लगातार आपकी कार का वेग बढ़ेगा, तो डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि UNHCR stand for, यानी कि इसका पूरा नाम क्या है? तो जब हम लोग UNHCR की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम होता है United Nations High Commissioner for Refugees. यहाँ पर ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। तो 1950 में 14 दिसंबर को इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर आपको जिनेवा में ही मिलेगा और इस समय फिलिपो ग्रांडी इसके प्रमुख हैं, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा पृथ्वी पर सबसे बड़ा ज्वालामुखी माना जाता है इसके द्रव्यमान और पद चिन्ह के संबंध में? तो देखिए ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग सबसे बड़े ज्वालामुखी की बात करते हैं तो ये हमारा है तामो मैसिफ। क्या नाम है? तामो मैसिफ इसका नाम है। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो जापान के पूर्व में स्थित यह एक ज्वालामुखी पर्वत था जो कि अब लगभग विलुप्त हो चुका है। इस समय जो सबसे बड़ा हमारा सक्रिय ज्वालामुखी है, कई जगह इसको मोनालोआ माना जाता है, लेकिन वैसे हमारा है ओजोस डेल सलाडो। तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में, सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगर आपको जल के स्वास्थ्य की जानकारी लेनी है तो आप लोग उस पानी में किस चीज़ को मेजर करेंगे? तो हम लोग मेजर करेंगे घुले हुए ऑक्सीजन की। किसकी? डिजॉल्व ऑक्सीजन को मेजर करेंगे, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी गैस स्ट्रेंजर गैस के रूप में भी जानी जाती है? तो जो हमारी गैस स्ट्रेंजर गैस के रूप में जानी जाती है, इसके हम लोग, इसे हम लोग कहते हैं जिनॉन। क्या नाम है? जिनॉन इसका नाम है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट।
वैसे जीनान के बारे में आपको ये अच्छे से पता होगा कि ये हमारे नोबल गैस फैमिली का एक एलिमेंट है और ग्रीक भाषा के शब्द जिनोस से इसको लिया गया है, जिसका मतलब ही होता है स्ट्रेंजर। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हमारे देश में जवाहर रोजगार योजना कब से शुरू किया गया था? तो जवाहर रोजगार योजना की बात करते हैं, ये आपका शुरू हुआ था एक अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को। कब? एक अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को राजीव गांधी की सरकार के द्वारा इसे शुरू किया गया था। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल के लिए हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि ये जो हमारा जवाहर रोजगार योजना है इसको रिप्लेस कर दिया जाता है जवाहर ग्राम सिद्धि योजना से उन्नीस सौ निन्यानवे में, और बाद में इस योजना को संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना में बदल दिया जाता है पच्चीस सितंबर दो हज़ार एक को। तो ऑप्शन यहाँ पर डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्राणहिता गोदावरी नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। तो आपको बताना है कि प्राणहिता की सहायक नदियां कौन सी हैं, जिनमें से एक आपकी पेन गंगा है, एक वेन गंगा है और एक का नाम है वर्धा। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं ये सारी हमारी गोदावरी की सहायक नदियां हैं, जैसे बाणगंगा, कड़वा, सिवाना, पूर्णा, कदम, प्राणहिता, इंद्रावती और राइट साइड से नासरदी, प्रवरा, सिंधुफना, मंजीरा, मनैर, ये सारी हैं सहायक नदियां। तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न बहुत ही सिंपल सा है कि मीनाक्षी सुंदरेश्वर का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो अगर हम लोग इस मंदिर की बात करते हैं तो ये आपको मिल जाएगा तमिलनाडु में। कहाँ पर है? तमिलनाडु में ये हमारा मंदिर स्थित है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो वैगई नदी के तट पर आपको ये देखने को मिलेगा। माता पार्वती और भगवान शिव का मंदिर है और पांड्या राजवंश के जो हमारे शासक थे कुलशेखरा, इनके द्वारा इसका निर्माण हुआ था। तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कोरोना रमन निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो कोरोना रमन की बात करते हैं, हमारे देश के ये पूर्व वेट लिफ्टर रहे थे, यानी कि भारोत्तोलन के ये खिलाड़ी हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। ये देख सकते हैं कि भारोत्तोलन में हमारे देश में कई सारे प्रमुख खिलाड़ी हुए हैं, जैसे कि मीराबाई चानू जिन्होंने पिछले साल सिल्वर मेडल जीता, जेरेमी लाल रिनुंगा है, कर्णम मल्लेश्वरी जो कि पहली पदक जीतने वाली भारतीय महिला है ओलंपिक में, कुंजा रानी देवी का नाम भी पूछा जाता है, झिल्ली दलभैरा का नाम भी पूछा जाता है। तो ये सारे नाम आपको ध्यान रखने हैं अगर आपको Group D या फिर NTPC CBT 2 का एग्जाम देना है तो सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि क्योटो जलवायु परिवर्तन सम्मेलन डैश डैश में हुआ था। तो ये जो सम्मेलन है वो दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। मैंने आपको बताया ही था कि ग्लोबल वार्मिंग की समस्या से निपटने के लिए ये सम्मेलन जापान के क्योटो शहर में हुआ था और ये आपका United Nation Framework Convention on Climate Change का कॉप नंबर थ्री था। तो ये जरूर ध्यान रखेंगे, बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मानव प्रेरित जलवायु परिवर्तन द्वारा मिटाया जाने वाला पहला स्तनपायी प्रजाति निम्नलिखित में से कौन सी है? यानी कि विलुप्त होने वाली पहली प्रजाति कौन सी है? तो इसका नाम है ब्रैम्बल के मेलोमस। क्या नाम है? ब्रैम्बल के मेलोमस इसका नाम है, जो कि आपके चूहे की एक प्रजाति है। ऑस्ट्रेलिया में ये पाई जाती थी, लेकिन जो हमने इतना ज़्यादा जल इन्वायरमेंट से अपने इंटरफेयर किया है उसके कारण ये हो चुकी है विलुप्त। तो सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का जो हेडक्वार्टर है वो आपको कनाडा के मॉन्ट्रियल में नहीं मिलेगा। तो ध्यान देंगे थोड़ा सा, इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन, इसका भी हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल में है। इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, इसका भी हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल में है। वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, इसका भी हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल में है। लेकिन इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का जो हेडक्वार्टर है वह आपको मॉन्ट्रियल में देखने को नहीं मिलेगा, ये आपके है वियना की राजधानी ऑस्ट्रिया में। तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अंडमान और निकोबार जो डैश डैश के द्वारा अलग होता है 150 किलोमीटर चौड़ा है। तो अंडमान और निकोबार को जो अलग करता है इसे हम लोग 10 डिग्री चैनल के नाम से जानते हैं। किस नाम से? 10 डिग्री चैनल के नाम से जानते हैं। तो बी हो जाएगा करेक्ट। अब आपसे कई बार परीक्षा में यह भी पूछा जाता है कि भारत और श्रीलंका को कौन अलग करता है, तो ये पाक स्टेट है। 9 डिग्री आपके मालदीव को मिनिकाय से अलग करता है और 8 डिग्री अलग करता है भारत को मालदीव से। अगला प्रश्न है कि अलमाटी बांध डैश डैश नदी पर एक जल विद्युत परियोजना है। तो अलमाटी बांध की अगर हम लोग बात करते हैं ये आपको मिल जाएगा कृष्णा नदी के ऊपर, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अब यहाँ पर अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो कई सारे डैम हैं जो कि आपको कृष्णा नदी के ऊपर मिलेंगे, जैसे कि श्रीशैलम डैम है, नागार्जुन सागर डैम है, इसी प्रकार से उज्जानी डैम है, अलमाटी डैम है, भद्रा डैम है। तो ये सारे हमारे कृष्णा नदी के ऊपर स्थित हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो हमारा डीवीडी होता है ये किसका उदाहरण है? तो पहले तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट में ये बताइएगा कि डीवीडी का पूरा नाम होता क्या है। तो डीवीडी की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये हमारे ऑप्टिकल डिस्क का एक उदाहरण है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगर हम लोग ऑप्टिकल डिस्क की बात करते हैं तो इसमें हम लोग लेजर लाइट का यूज करते हैं डाटा को रीड करने में या फिर डाटा को लिखने में। इसमें आपकी सीडी आती है, डीवीडी आ जाएगी, ब्लू रे डिस्क इसमें होती है शामिल। तो ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय का पहला चंद्र मिशन था? तो पहले चंद्र मिशन की बात करते हैं तो इसका नाम है चंद्रयान। आपको पता होगा कि इसको हम लोगों ने 2008 में लॉन्च किया था और इसको हमारे केंद्र सरकार के द्वारा मंजूरी दी गई थी 2003 में। तो दोनों पॉइंट ध्यान रखेंगे, सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से राज्य में लोसांग महोत्सव प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है? तो लोसांग महोत्सव की बात करते हैं, ये आपका हर साल होता है सिक्किम में। कहाँ पर होता है? सिक्किम में होता है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान में परिकल्पित भारत के उपराष्ट्रपति किसके द्वारा चुने जाते हैं? तो ध्यान आपको रखना है कि हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति होते हैं, जो कि राज्यसभा के सभापति भी होते हैं, इनको संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य चुनते हैं। कौन? निर्वाचित सदस्य इनको चुनते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश सॉफ्टवेयर कोड का एक टुकड़ा है जो उस प्रोग्राम के साथ किसी समस्या को ठीक करने के लिए सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को स्थापित करने के बाद लागू किया जा सकता है। तो इसे हम लोग कहते हैं पैच। क्या नाम है? इसका नाम पैच होता है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि 1927 में साइमन कमीशन का हमने बहिष्कार क्यों किया था? आपको पता रख, याद रखना है कि जो ये साइमन कमीशन आया था जिसमें टोटल सात लोग शामिल थे, भैया इन्होंने आपके भारत के एक भी व्यक्ति को शामिल नहीं किया था। तो ये ठीक वैसे ही था कि जैसे एग्जाम में आपको पेपर दिया जाए प्रश्न लिखने के लिए और फिर आपको ही आपकी कॉपी को चेक करने का मौका दिया जाए या आपके किसी रिश्तेदार से कॉपी चेक कराई जाए। तो ध्यान रखिएगा, इसमें भारतीयों के ना होने के कारण इसका विरोध हुआ था, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो 1927 में इसका गठन हुआ था और 3 फरवरी 1928 को ये आया था बॉम्बे में। तो ऑप्शन बी होगा फिलहाल के लिए करेक्ट। तो इस प्रकार से इस पांचवें भाग में भी हमने 50 प्रश्नों को डिस्कस कर लिया है। मेरी कोशिश ये है कि 1 मार्च से जब हम लोग इसको डिस्कस करें तो इसमें आपके डेली करंट अफेयर के भी 10 से 12 प्रश्नों को शामिल कर लिया जाए। तो इसके बारे में आपकी राय क्या है, यह आप लोग मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं। फिलहाल वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।